नमस्कार स्वागत है आप सभी का यूपी एनम अठाई सो ग्रेट पे के मामले में आज हाई कोट में सुनवाई होनी है लखनौ बेंच में एक देखिए एक अपडेट आई थी आप सभी ने देखा होगा कि MBBS की 75,000 सीटे और बढ़ जाएंगी तो इसमें अगर आप देखेंगे जो प्राइबेट सीट्स होती है उनमें फीस बहुत ज़्यादा होती है अगर यही गवर्मेंट सीट होती है तो उस इस्तिति में थोड़े कम पैसे लगते है तो उस इस्तिति में MBBS करना आसान हो जाता है अगर यह चुकि आप सभी जानते हैं कि जो किसी फॉरंग कंट्री में कैंडिडेट से आप भेरती चले जाते हैं अब उसमें चाहे सीटों की अनवेलिबिल्टी की वज़े से या फिर ज्यादा फीस होने की वज़े से इस चीज पर भी गवर्मेंट का फोकस होना चाहिए कि कम से कम फीस हो या फिर गवर्मेंट सीटे बढ़ें इसके आगे देखिए आप अब सभी आठवेः वेतन आयोक को लेकर कि आपके कुछ कमेंटपा होई थे अभी सा वा वेतन आयोक की जो वी खिपारिश थी उसके अनसार आप सभी को वेतन मिलते हैं आठवा वेतन आयोक अभी बनाने TWO लेकर कि नेड़े वुवा नहीं है जाने का तो अगर इसमें देखेंगे तो जो भी वर्तमान में सेलरी होती है जब भी आटमा वेतन आयोग लागू होगा तो सेलरी में एक अच्छा अच्छी बृद्धी देखने को मिल जाती है डिएड़ होने तक या कभी-कभी उससे भी ज्यादा सबागोने डिएड़ होने उस डेट से आपको बढ़ावा वेतन अत्रिक्त पैसा, एरियर्स की रूप में भी आपको दिया जाएगा, कोट में सुनवाई को लेकर के ऐसी भी जानकारी मिली थी, कि फानेंसिली सपोर्ट किया गया था, बहुत सारे लोगों ने आप में से सपोर्ट किये होंगे, तो इसमें कमल दीप, निराला जी के तरफ से आप सभी को पता चला होगा, और ऐसा होना ही चाहिए, कि किसी सीनियर अधिवक्ता को लाया जाए, और मजबूती से पैरवी की जाए, हर हाल में 2800 ग्रेट पे का आदेश आप सभी के पक्ष में आना ही चाहिए, आज जो सुनवाई होनी है, यह कंटेम्ट अप्रिकेशन है, और मानना ही आचिका है, कि 4 जुलाई 2023 के आदेश का, हाई कोट के आदेश का, अभी तक स्वास्ते विभाग ने अनुपालंग क्यों नहीं किया, और इसमें सीधे सीधे सासन की अधिकारी, यानि कि प्रमुख सचियु जी को परस्नल अपेरेंस के लिए इसके पहले भी बोला गया था, और आज फिर से बोला गया है, और परस्नल अपेर हो करके अपना जवाब दाखिल करना है, अब देखना ही होगा कि अपने एड़ोकेट की भिहाब पर अपना जवाब दाखिल करते हैं, प्रमुख सचियु सर्या फिर प्रत्यक्षोपस्तित होते हैं, तो जो भी जैसे भी जानकारी मिलेगी आप सभी को, उसकी अपडेट तुरंद देने का प्रयास करेंगे, एडिसनल में मामला है, सबसे पहले कुछ मामले फ्रेस की थे उसके बाद एडिसनल में, एडिसनल में आप सभी देखेंगे, तो यहाँ पर यह केस लगा हुआ है, सीरियल लंबर 417 पर, कंटेंट अप्रिकेशन है, 1423 आप 2023, कमल दीप, निराला जी एंट 20 एंड अधर्स, एक जो मामला है, स्पेशल अपील वाला, उस पर सुनवाई 25 सितंबर को होनी है, जिसमें स्वास्ते विभाग को सरकार को समय दिया गया है, कि आप जो भी डोकुमेंट्स दे सकते हैं, देने दीजियो उसमें, क्योंकि आपके पास कोई भी ऐसा प्रॉपर तर्क नहीं है, जिसकी आधार पर आप पहले जो भी लोग हैं, उनको आप 2800 ग्रेट पेपर क्यो वेतन क्यों सेलरी आप देंगे, इसके पीछे कोई भी प्रॉपर रीजन देखिया है नहीं, बस इसमें कुल मिला करके, जितने भी आप लोग कार करता है, स्वास्ते कार करता है, महिला चाहिए, पुरूस, सरकार को यहाँ पर मान जाना चाहिए, आप लोगों से लड़ने क में भी आप आ रहेंगे, आमें पूरी उम्मीद है और इसके बाद फिर अटाइसो ग्रेट पे इंको लागू करना ही पड़ेगा, तो आज की सुनवाए में देखिया मामला हो सकता है कि लंच से पहले भी केश टेक अफ हो जाए, एक बज़े के आस पास तक लंच होता है, एक बज़े ही मान करके चलें आप, तो दस बज़े से लेकर के एक बज़े तक का समय होता है, डेट दो एक डिड़ खंटे का समय लगबख फ्रेस केस में जाएगा, अगर कोई अन्ने ट्रांसफर के साथ ही नहीं होए तो वैसे अपने ही बेंच के मामले सुरे जाते हैं जरूर देंगे, पूरी कोशिस करेंगे देनी की, ये स्पेसल अपील है जिस पर सुनवाई होनी है 25 सितंबर को, और ये सरकार की याचका है डिवीजन बेंच में, तो उमीद है कि ये याचका सरकार के फिर से डिसमिस होगी, खारिज होगी, जैसा कि सिंगल बेंच से वो हा कामले पर सुनुभाई होगी, परिसनल अपिरन्स का मतलब होता है जै कि माने नयायले कहीं नहीं सक्त हैं, कि आपने अभी तक आदेस का पालाग कूँ नहीं किया तो ये कहीं नहीं माने नयायले की और मानना हो जाती है। इसके पहले इन्होंने ये बहाना दिया था कि Special Appeal हमने फाइल की हुई Special Appeal से क्या मतलब है Our Lady आपकी एक पुनर विचार याज का खारिज हो चुकी है सरकार की स्वास्ती भी भाग की तो अभी Special Appeal अगर आपने फाइल कर दी है और अगर सब कुछ ठीक रहा तो आप सभी के लिए 2800 Great Pay का आदेश इसी वर्स में देखने को मिल सकता है बाकी हमारी पूरी शुपकावना है आप सभी के लिए कि आप सभी का संगर्स आप सभी सफल आप सभी का संगर्स निसी तरोब से सफल हो तो आज की हाई कोट सुनवाएगी जो भी जैसे भी अपडेट होगी आप सभी को नेक्स्ट वीडियो के मादम से जानकारे देने का प्रियास करेंगे तब तक आप सभी अपना ख्यार लखें वीडियो को आप प्लीज लाइक शेयर कर दिया करें और अगर आपने भी तर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजेगा धन्यवाद